उस गलती को करने के बाद में PF मेंबर्स ने जिस कंपनी से रिजाइन दिया है उस कंपनी के PF अकाउंट का पूरा पैसा वो नहीं निकाल पाते हैं। अब हम ये कहेंगे कि ये कोई गलती नहीं है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जब हम अपनी जॉब छोड़ देते हैं तब जॉब छोड़ने के बाद में हम अपने PF अकाउंट से PF और पेंशन का पूरा पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन PF मेंबर्स कुछ गलतियां करते हैं जिसके कारण जॉब छोड़ने के बाद में भी वो PF मेंबर्स अपने PF अकाउंट से PF और पेंशन का पूरा पैसा नहीं निकाल पाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम ऐसी ही एक गलती के बारे में बात करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि अगर जॉब छोड़ने के बाद में आप अपने PF अकाउंट से PF और पेंशन का पूरा पैसा निकालना चाहते हैं तो आपको ये गलती नहीं करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, आज की वीडियो में जिस गलती के बारे में हम बात करेंगे वो गलती काफी सारे PF मेंबर्स करते हैं और उस गलती को करने के बाद में PF मेंबर्स ने जिस कंपनी से रिजाइन दिया है उस कंपनी के PF अकाउंट का पूरा पैसा वो नहीं निकाल पाते हैं। अब बात करते हैं उस गलती के बारे में। तो यहाँ होता यह है कि PF मेंबर जब अपनी जॉब से रिजाइन देते हैं तो जॉब से रिजाइन देने के तुरंत बाद वो एक दूसरी जॉब ज्वाइन कर लेते हैं और यही वो गलती है जिसे जॉब छोड़ने के बाद में PF मेंबर्स करते हैं। अब आप मेरी बातों को सुनने के बाद में कहेंगे कि ये कोई गलती नहीं है, क्योंकि जॉब छोड़ने के बाद में हर कोई तुरंत दूसरी जॉब ज्वाइन करना चाहेगा। तो मैं भी आपसे यही कह रहा हूं कि ये कोई गलती नहीं है। एक जॉब छोड़ने के बाद में तुरंत आप दूसरी जॉब ज्वाइन कर सकते हैं और ऐसा करना भी चाहिए, क्योंकि हर एक इंसान के साथ में कुछ जिम्मेदारियां जुड़ी होती है। लेकिन आप मेरी बातों को समझने की कोशिश करिएगा कि अगर आपने अपनी जॉब से रिजाइन दिया है और अब आप ये सोच रहे हैं कि जॉब छोड़ने के बाद में मैं अपने PF अकाउंट से PF और पेंशन का पूरा पैसा निकाल लूंगा, लेकिन आप तुरंत एक दूसरी जॉब ज्वाइन कर लेते हैं, तब आपके लिए यहाँ पर ये गलती साबित होगा। वो क्यों होगा वो मैं आपको बताता हूँ। तो होता यह है कि जॉब छोड़ने के बाद में अगर आप अपने PF अकाउंट का पूरा पैसा निकालना चाहते हैं तो इसके लिए आपको दो महीने तक इंतजार करना पड़ेगा। यानी कि जॉब छोड़ने के दो महीने के बाद ही आप अपने PF अकाउंट से फुल एंड फाइनल क्लेम कर सकते हैं और अपने PF अकाउंट का पूरा पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आप जॉब छोड़ने के तुरंत बाद या एक महीने के बाद दूसरी जॉब ज्वाइन कर लेते हैं, कहने का मतलब ये है कि जॉब छोड़ने के बाद के दो महीने के अंदर अंदर आप अपनी दूसरी जॉब ज्वाइन कर लेते हैं, तब ऐसी कंडीशन में आपने जिस कंपनी से जॉब छोड़ी है उस कंपनी के PF अकाउंट का पूरा पैसा आप नहीं निकाल पाएंगे। अब जिस कंपनी से आपने जॉब छोड़ी है उस कंपनी के PF अकाउंट का पूरा पैसा क्यों नहीं निकाल पाएंगे, इसे समझते हैं। तो अगर आपने एक जॉब से रिजाइन दिया है और जॉब से रिजाइन देने के तुरंत बाद आपने एक दूसरी कंपनी में जॉब ज्वाइन कर ली है और उस कंपनी में भी आपका PF कंट्रीब्यूशन जमा होता है, तब ऐसे में आपके एक यूएन नंबर के साथ में आपकी नई कंपनी का PF अकाउंट भी लिंक हो जाएगा। अब यहाँ आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है, क्योंकि यहाँ पर epfo का एक नियम लागू होता है और वो नियम यह है कि आप फुल एंड फाइनल क्लेम उसी कंपनी के PF अकाउंट से कर सकते हैं जिस कंपनी में आपने आखिरी बार जॉब की है, यानी कि आपकी सबसे नई कंपनी के PF अकाउंट से ही आप फुल एंड फाइनल क्लेम कर सकते हैं। पुरानी कंपनी के PF अकाउंट से फुल एंड फाइनल क्लेम नहीं हो सकता है। अब आप यहाँ पर ये समझ चुके होंगे कि आपने जिस कंपनी से जॉब छोड़ी है वो आपकी पुरानी कंपनी है और उस कंपनी के PF अकाउंट से आप फुल एंड फाइनल क्लेम नहीं कर पाएंगे। और जब आप उस कंपनी के PF अकाउंट से फुल एंड फाइनल क्लेम नहीं कर पाएंगे तो जाहिर सी बात है कि उस कंपनी के PF अकाउंट का पूरा पैसा भी नहीं निकाल पाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप उस कंपनी के PF अकाउंट से कभी भी पैसा नहीं निकाल पाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको उस पुराने कंपनी के PF अकाउंट का पूरा पैसा मिलेगा, लेकिन अब आपको पुराने कंपनी के PF अकाउंट का पैसा अपनी नई कंपनी यानी कि जिस कंपनी में अभी आप जॉब कर रहे हैं उस कंपनी के PF अकाउंट में आपको अपनी पुरानी कंपनी के PF का पैसा ट्रांसफर करना पड़ेगा, तभी आपको अपनी पुरानी कंपनी के PF अकाउंट का पूरा पैसा मिल पाएगा। तो एक जॉब छोड़ने के तुरंत बाद दूसरी जॉब ज्वाइन करना ये उस PF मेंबर्स के लिए गलती की बात है जो PF मेंबर्स जॉब छोड़ने के तुरंत बाद में अपने PF अकाउंट का पूरा पैसा निकालना चाहता है। लेकिन जो PF मेंबर्स जॉब छोड़ने के तुरंत बाद अपने PF अकाउंट का पूरा पैसा निकालना नहीं चाहता, ये उस PF मेंबर्स के लिए गलती की बात बिल्कुल नहीं है। बाकी आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज के इस वीडियो के जरिए जो बातें मैं आप लोगों को समझाना चाहता था उन बातों को मैं आपको आसानी से समझा पाया हूं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।